सबसे पहले आप सभी को रक्षाबंधन की ढेर सारी शुभकामनाएं। Happy Rakshabandhan to all of you. तो देखिए फ्रेंड्स, आज रक्षाबंधन है और हमारे यहाँ मीठे जवों को ज़रूर बनाया जाता है और इसी से ही भगवान का भोग लगाया जाता है। तो hello friends, welcome to food junction by Neha. तो स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो और बनाते हैं रबड़ी वाले मीठे जवे और एकदम आसानी के साथ। तो सबसे पहले हम गैस पर एक पैन रख लेते हैं और देखिए ये जवे मेरी सासू माँ ने घर पे ही तोड़े हैं। वैसे तो सब आजकल बाजार के जवे यूज़ करते हैं, पर इनसे जो मीठे जवे बनाए जाते हैं उनका टेस्ट ही अलग होता है। तो सबसे पहले इन जवों को भून लेते हैं। इन्हें पैन में डालकर इसमें ऐड करेंगे एक चम्मच देसी घी। आजकल काफ़ी सारे ब्रांड्स के भुने हुए जवे भी मार्केट में अवेलेबल हैं, आप चाहें तो उनसे भी इस रेसिपी को बना सकते हैं। पर हमारे यहाँ रक्षाबंधन के दिन टूटे हुए जवों से ही शगुन किया जाता है। तो चलिए इन्हें भून लेते हैं और इन्हें हमें लगातार चलाते रहना है क्योंकि जवे बहुत हल्के होते हैं और अगर हमने इन्हें रोक दिया तो ये नीचे से जल भी सकते हैं। तो बहुत ही जल्दी दो से तीन मिनट में आपकी ये जवे भुनकर तैयार हो जाएंगी। और ये एक कटोरी जवे भुनने के बाद और दूध में पकने के बाद काफ़ी सारे हो जाते हैं। तो आप इन जवों को अपने यूज़ के अकॉर्डिंग उतनी ही क्वांटिटी में भूनिएगा। देखिए आप नोटिस करेंगे तीन से चार मिनट में ये जवे भुनकर तैयार हो गए हैं। इससे ज़्यादा हमें इन्हें नहीं भूनना है। अब इन जवों में हम डालेंगे बिल्कुल चार से पाँच चम्मच पानी। सिर्फ उतना ही पानी डालना है कि ये जवे पूरी तरीके से भीग जाएं। उससे ज़्यादा पानी हम इसमें नहीं डालेंगे और इसको हल्का सा चला देंगे। ये मीठे जवे या मीठी सेवइयाँ खाने में बहुत ही टेस्टी होती हैं और मेरे यहाँ ये सेवइयाँ बच्चों को भी बहुत पसंद हैं। तो चलिए देखिए जवे गल गए हैं, इनका पानी भी सारा सूख गया है। और अब हम इसमें ऐड करेंगे दूध। तो मैं उसी कटोरी से दूध ऐड करूंगी जिस कटोरी से मैंने जवे लिए थे। तो यहाँ मैं पाँच कटोरी दूध इसमें ऐड करूंगी। हम इन्हें थोड़ी ज़्यादा देर पकाएंगे ताकि जो जवे बने वो थोड़े रबड़ीदार से बने। आप चाहें तो इसमें चार कटोरी दूध डालकर भी इन जवों को तैयार कर सकते हैं। फ्रेंड्स, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो अच्छी लगे तो इसे लाइक करना बिल्कुल ना भूलें। आप मुझे ये भी कमेंट कर कर ज़रूर बताइएगा कि आपके यहाँ सेवइयों को क्या कहते हैं और आप ये वीडियो किस शहर से देख रहे हैं। मुझे ये जानकर अच्छा लगता है कि मेरी वीडियो किस किस जगह से देखी जा रही है।
इन जवों को हमें पकाते हुए थोड़ी थोड़ी देर के लिए ढकते रहना है ताकि जवे जल्दी से बनकर तैयार हो जाए। और ढकते हुए आप याद रखिएगा कि गैस की फ्लेम को कम ही रखें। अगर आप ऐसा नहीं करेंगे तो दूध उबल जाएगा और उबल के कढ़ाई में से बाहर आ जाएगा। देखिए दूध अच्छे से पकने लगा है और इसके साइडों में मलाई भी आनी शुरू हो गई है। इस मलाई को हम हटाकर इसी दूध में डाल देंगे और इसे थोड़ी देर और पकाएंगे। तो चलिए अब इसमें ऐड करते हैं हम चुटकी भर इलायची पाउडर। इलायची का फ्लेवर जवों में बहुत अच्छा लगता है। इसके बाद हम इसमें डालेंगे तीन से चार स्ट्रिंग केसर की। केसर डालने से जवों में बहुत ही अच्छा सा कलर आ जाएगा। अगर आपके पास केसर नहीं है तो आप इसे स्किप भी कर सकते हैं। इसको हल्का सा मिक्स कर लेंगे और इसी के साथ इसमें डालेंगे कुछ ड्राई फ्रूट्स। तो यहाँ मैं दो चम्मच कुटे हुए बादाम और काजू का यूज़ कर रही हूँ। आप इसमें वैसे तो और भी ड्राई फ्रूट्स डाल सकते हैं, जैसे किशमिश है या फिर कलौंजी है, पर मेरे यहाँ इन जवों में किशमिश और कलौंजी नहीं खाई जाती, इसलिए मैं उसे नहीं डाल रही हूँ। चीनी हमें सबसे लास्ट में ऐड करनी है, क्योंकि चीनी डालने के बाद जवों को ज़्यादा नहीं पकाना है, वरना दूध के फटने का डर रहेगा। इन जवों को टोटल हम पंद्रह से बीस मिनट पकाएंगे और आप देखेंगे ये जवे एकदम रबड़ीदार बनकर तैयार होंगे। देखिए कितना अच्छा उबाल आ रहा है और देखिए दूध पकते पकते इनके साइडों में कितनी अच्छी मलाई आ गई है और यही आपको खाने में रबड़ी जैसा स्वाद देगी। तो इस मलाई को हम साइडों से उतार देते हैं और इसी दूध में वापस से मिला देते हैं। साइडों से मलाई उतारना इसलिए भी ज़रूरी है ताकि ये मलाई जले नहीं। देखिए जवे ऑलमोस्ट बनकर तैयार हैं और इनमें काफ़ी उबाल भी आ गए हैं। और अब हम इसमें ऐड करेंगे चीनी। तो चीनी आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा कर सकते हैं, पर यहाँ मैं आधा कटोरी चीनी का यूज़ कर रही हूँ। चम्मच से देखें तो चार से पाँच चम्मच चीनी यूज़ करी है। और चीनी डालने के बाद इसे चला लेंगे ताकि चीनी घुल जाए और हमें सिर्फ उतना ही चलाना है जितनी देर में ये चीनी घुलेगी, उससे ज़्यादा इसे नहीं चलाना है। तो देखिए चीनी डालने के बाद इसमें एक उबाल आ गया है और ये मीठे जवे बनकर तैयार हैं। तो इसकी गैस को हम बंद कर देते हैं। वैसे आप लोग रक्षाबंधन पर और कौन-कौन सी मिठाइयाँ बनाते हैं मेरे साथ ज़रूर शेयर करिएगा। और गैस बंद करने के बाद हम इसको ढक देंगे ताकि ये थोड़े से ठंडे हो जाएं और फिर इन्हें सर्व कर लेंगे। वैसे मुझे तो ये जवे ठंडे ज़्यादा पसंद हैं। देखिए थोड़े से ठंडे हो गए हैं और मैंने इन्हें एक बाउल में निकाल लिया है और ये कितने गाढ़े और कितने अच्छे लग रहे हैं।
आइए इन्हें बाउल में सर्व करते हैं। ये आप देख रहे होंगे कि इसमें ये मलाई है जो हमें रबड़ी जैसा लुक दे रही है। ये जवे बहुत ही बढ़िया बने हैं, एकदम परफेक्ट जवे बनकर तैयार हुए हैं। इन मीठे जवों को बनाने में बिल्कुल भी मेहनत नहीं लगती है और आप ऐसा भी कर सकते हैं कि इन जवों को भूनकर डिब्बे में रख लीजिए और जब भी खाने का मन हो तो थोड़े से जवे निकालिए और उन्हें दूध में पका लीजिए। तो लग रहे हैं ना स्वादिष्ट? अब जब भी आपका कुछ मीठा खाने का मन हो तो आप इन मीठे सेवइयों की रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें। आप मुझे मेरे फेसबुक पेज और इंस्टाग्राम पेज पर भी फॉलो कर सकते हैं with the same ID foodjunctionbyneha. मिलते हैं अगले वीडियो में एक और नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए bye bye and thank you for watching. एक बार फिर से आप सभी को रक्षाबंधन की ढेर सारी शुभकामनाएं। Bye bye, take care.